इस दुनिया में ऐसे कई रहस्यमय जगह हैं जिसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता होता है। आज हम आपको एक ऐसे ही अनोखे गांव के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि वहाँ जो भी गया कभी वापस लौटकर नहीं आया। आपको बता दें कि इस गांव तक पहुंचने का रास्ता बहुत ही मुश्किलों से भरा हुआ है। इस जगह को सिटी ऑफ द डेड यानी कि मुर्दों के शहर के नाम से भी जाना जाता है। दरअसल ये गांव रूस के नॉर्थ ओसेटिया के Dargavs में है। ये इलाका बेहद ही सुनसान है। डर की वजह से इस जगह पे कोई भी आता जाता नहीं है। ये जगह पांच ऊंचे ऊंचे पहाड़ों के बीच छिपी हुई है। यहाँ पर सफ़ेद पत्थरों से बनी अनगिनत तहखाना नुमा इमारतें हैं। इनमें से कुछ तो चार मंजिला ऊंची भी है। लेकिन सबसे हैरत की चीज़ तो ये है कि यहाँ कई छोटे छोटे घर बने हैं। ये घर किसी और के लिए नहीं बल्कि मुर्दों के लिए बनाए गए हैं। बताया जाता है कि इन कब्रों को सोलहवीं शताब्दी में बनवाया गया था। ये एक विशाल कब्रिस्तान है। कहते हैं कि हर इमारत एक परिवार से संबंधित है जिसमें सिर्फ उसी परिवार के सदस्यों को दफनाया गया है। स्थानीय लोगों का मानना है कि पहाड़ियों पर मौजूद इन इमारतों में जाने वाला लौटकर नहीं आता। शायद इसी सोच के चलते यहाँ मुश्किल से भी कभी कोई टूरिस्ट पहुँचता नहीं है। हालांकि यहाँ तक पहुँचने का रास्ता भी आसान नहीं है। पहाड़ियों के बीच रास्तों से होकर यहाँ तक पहुँचने में तीन घंटे का वक्त लगता है। यहाँ का मौसम भी सफ़र के लिए एक बहुत बड़ी रुकावट है। पुरातत्ववादी को यहाँ कब्रों के पास बोट्स मिली है। उनका कहना है कि यहाँ शवों को लकड़ी के ढांचे पे दफनाया गया था जिसका आकार बोट के जैसा है। हालांकि ये अभी रहस्य ही बना हुआ है कि आसपास नदी मौजूद ना होने के बावजूद यहाँ तक बोट कैसे पहुंची। नाव के पीछे मान्यता है कि आत्मा को स्वर्ग तक पहुंचने के लिए नदी पार करनी होती है, इसलिए उसे नाव पर रखकर दफनाया जाता है। यहाँ पुरातत्ववादी को हर तहखाने के सामने कुआं भी मिला। इस कुएं को लेकर ये कहा जाता है कि अपने परिजनों के शवों को दफनाने के बाद लोग कुएं में सिक्का फेंकते थे। अगर सिक्का तल में मौजूद पत्थरों से टकराता तो इसका मतलब ये होता कि आत्मा स्वर्ग तक पहुंच गई। क्या आपको इससे पहले इस फैक्ट्स के बारे में पता था? कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में।